हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हमारी आज की कहानी का नाम है माफ़ी। ओह नो, भाभी ये मेरे लिए क्या लाई हैं? इसमें यह कमी है, उसमें वह कमी है, मुझे यह नहीं पसंद। राखी ने यह अपनी भाभी से कहा। उसकी भाभी उसकी तरफ़ उत्सुकता से देख रही थी। उसे मन ही मन तो बहुत गुस्सा आया, लेकिन वह मजबूर थी, कर भी क्या सकती थी। वो उसकी ननद जो है। उसकी भाभी ने उससे कहा, अरे दीदी, इस बार तो ऐसी ही लाई हूँ, अगली बार आपको थोड़ा डिफरेंट मिलेगा देखने को, और इतनी बुरी साड़ी भी नहीं है जितना आप कह रही हैं। राखी ये सुनकर गुस्से से लाल हो गई। उसने अपनी भाभी को कहा, भाभी देखिए, अगर साड़ी दिया करिए तो अच्छा दिया करिए, नहीं तो ना दिया करें। आप मेरी पसंद जानती हैं, लेकिन फिर भी आप मुझे हमेशा घटिया ही साड़ी देती हैं। यह कहकर राखी वहाँ से चली गई साड़ी रखकर। राखी की भाभी ने उसे फिर से कहा कि दीदी ले लीजिए। उसके बाद राखी वहाँ से चली गई, बड़बड़ाते हुए अपनी माँ के पास गई और उनसे भी कहा, माँ साल भर में तीज का एक बार त्यौहार आता है और उस पर भी भाभी साड़ी अच्छी नहीं देती हैं, वह जानबूझकर ऐसा करती हैं मेरे साथ। उसकी माँ ने उसे समझाया, बेटा ऐसा नहीं बोलते हैं, इतने प्यार से तुम्हारी भाभी तुम्हारे लिए साड़ी लाई हैं और तुम उसके साथ इस तरह का बिहेवियर कर रही हो। तुम्हारी तो शादी हो गई है, तुम तो अपने ससुराल में हो, मेरे सुख दुख में मेरा साथ बहू देती है, तुम थोड़ी देती हो। राखी एकदम शर्म से लाल हो गई थी। वह अब कहे तो क्या कहे, उसके पास शब्द नहीं बचे थे कुछ कहने को। वह तुरंत अपनी भाभी के पास गई और माफ़ी मांगी। उसने कहा, भाभी मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझसे गलती हो गई थी, मैंने आपको हमेशा नीचा दिखाया, मैंने हमेशा आपको उल्टा सीधा बोला, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए। भाभी ने कहा, अरे इसमें माफ़ी वाली क्या बात है, आपको जब नहीं पसंद है तो नहीं पसंद है। उस दिन राखी को एहसास हुआ कि कौन अपना है कौन पराया। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।